Lesson 3, Lesson 2 तक आपका P.A. 1 में आचुका है Plants, Our Green Friends Plants हमारे हरे दोस्त We eat fruits and vegetables ये कह रहे हैं हम फल खाते हैं, सबजी खाते हैं But have you ever wondered where do they come from? लेकिन तुम हमेशा surprise करते होंगे कि ये सबजीजे कहां से आते हैं All fruits and vegetables, सभी फल और सबजीयां that we eat come from plants सभी पॉदों से आते हैं The animal world depends Either directly or indirectly upon the plants for food और जितने भी animals हैं वो directly or indirectly plant पर depend करते हैं फूट के लिए जैसे अब शेर कहेंगे शेर तो plant नहीं खाता जैकिन शेर क्या खाता है? डियर को खाता है और डियर क्या खाता है? प्लांट खाता है यहां से रहनों का पुराना कप्रा रखा हो तो बढ़े The plants are the source of food to all living things सारी चीज़ों के लिए plants ही जिन्दा चीज़ों के लिए खाने का source है Like human and animals Human and animals के लिए Human मतले इंसान Plants not only produce food for us But also provide us with fresh oxygen to breathe Plant न केवल हमें खाना देते हैं बलकि oxygen भी देते हैं जिन्दा रहने के लिए Actually plant photosynthesis होता है एक process उससे food बनाते हैं और जब food बनाते हैं तो एक gas बाहर निकालते हैं उस gas का नाम होता है Oxygen उसी से हम सांस लेते हैं Oxygen से ठीक है अब हम आगी पढ़ते हैं Green plants are living organisms Green plants जिन्दा और्गिनिजम है That make the are on food अपना खाना खुद बनाते हैं They are called the producers Green plants को हम क्या कहते हैं producers It is the green leaf that make food for the plants Plant के लिए खाना कौन बनाती है Green leaf बनाती है Leaves are green in color पत्तियां हरे रंग की होती है Due to the presence of a green colored substance called chlorophyll क्योंकि हरे थकतियों में एक पिग्मेंट होता है Pigment मतलए colored substance होता है उसे chlorophyll कहते है तो जो पोदे के वहल हरे होते हैं वह ही अपना खाना बना सकते हैं क्योंकि हरे फादों में एक प्रौरा Pourfan नहीं होगा वह अपना खाना नहीं बना पाएंगी Let us study in detail how green plants make their food अब हम detail में पढ़ेंगी green plant अपना खाना कैसे बनाते हैं यह leaf है आपकी यह जो बड़ा सा होता है पत्ता जैसा इस वो कहते हैं lamina यह जो lines होती है इसे छोटी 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 इन्हें कहते हैं veins V-E-I-N-S side veins और जो बीच मोटी line है that is called mid rib क्या कहलाती है उस इतना ही रिखना है आपको पूरा नहीं में ड्रिप यह लामिना है वीजा side veins है और यह apex है अपक्स मतलब टिफ और नीचे यह कहलाता है पैटियॉल यह leaf का डाइग्राम अपनों आप लोग अपनी कॉपी में बनाएंगे लीफ कैसी होती है इसके बीच में यह बीच में एक में वेन होती है ऐसे लीफ बनाते है यह अपक्स में जो मोटी वाली बनाते है इसे कहते हैं में वेन होई बता है इसमें में वेन और इसमें साइड वेन बाहर निकल कर आती है इन वेन का क्या काम होता है यह पानी पहुंचाती है इतर से उदर Plants have different kinds of leaves हर पौद में अलग अलग तरह की पत्तियां होती है ऐसी थोड़ी होती है देखा आपने कहीं पर इस तरह की होती है कहीं पर बिल्कुल पत्ली कार्टों में बदल जाती है यह बताया है कि Plants have different kinds of leaves, we can generally identify a plant by looking at its leaves यह कहरे हम किसी भी प्लांत को अधितर leaf देखकर पहचान सकते हैं Parts of leaf, leaf के part कौन होते हैं, take a leaf, एक leaf लीजिए and observe it carefully और इसे ध्याँ से देखिए You will find that it has many parts, इसके अंदर बहुत सारे parts है, now turn the leaf over and look closely using a magnifying glass Leaf के ओपर एक magnifying glass रिखे, magnifying glass मतला एक lens होता है, जो बड़ा करके दिखाता है There are many tiny holes, इसके अंदर leaf ऐसे होती है, tiny मतला very very small hole दिखाई देंगे, छेद होंगे, छोटे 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 Hole means shape, जिसमें से ना gas बाहर उड़ती है, पानी उड़ता है, in hole को कहते है, stomata, in shape को क्या कहते है, stomata Present on the underside of the leaf, ये leaf के नीचे मिलते हैं, उपर नहीं होते, they help the plant to breathe, stomata किसमें help करते हैं, breathe करने में तो आज इतना lesson पढ़ेंगे, अब next Monday को turn आएगा, then we will continue